रोमियो के नाम पॉलो स्प्रेरित की पत्री अध्यायती सो यहूदी की क्या बढ़ाई अथ्वा खतने का क्या लाब हर प्रकार से बहुत कुछ पहले तो यह कि परमेश्वर के वचन उनको सौपे गए यदि कितने विश्वास खाती निकले भी तो क्या हुआ क्या उनके विश्वास खाती होने से परमेश्वर की सच्चाई व्यर्त ठहरेगी कदा भी नहीं वरन परमेश्वर सच्चा और हर एक मनुष्य छूठा ठहरे जैसा लिखा है कि जिससे तु अपनी बातों में धर्मी ठहरे और नियाए करते समय तू जयए पाए सो यदी हमारा अधर्म परमेश्वर की धार्मिक्ता ठहरा देता है तो हम क्या कहें क्या ये कि परमेश्वर जो क्रोध करता है अनियाई है ये तो मैं मनुष्य की रुईती पर कहता हूँ कदा भी नहीं नहीं तो परमेश्वर क्यों कर जगत का न्याय करेगा यदि मेरे जूट के कारण परमेश्वर की सच्चाई उसकी महिमा के लिए अधिक करके प्रकट हुई तो फिर क्यों पापी की नाई में दंड के योग ठेराया जाता हूँ और हम क्यों बुराई ना करें कि भलाई निकले जब हम पर यही दोश लगाया भी जाता है और कितने कहते हैं इनका यही कहना है हैसों का दोशी ठेहराना ठीक है तो फिर क्या हुआ कि हम उनसे अच्छे हैं कभी नहीं क्योंकि हम यहूदियों और यूनानियों दोनों पर ये दोश लगा चुकें तिवे सब के सब बात के वश में जैसा लिखा है कि कोई धर्मी नहीं एक भी नहीं कोई समझदार नहीं कोई परमेश्वर का खोजने वाला नहीं सब भटक गए हैं सब के सब निकम्मे बन गए हैं कोई भलाई करने वाला नहीं एक भी नहीं उनका गला खुली हुई कप्र है उन्होंने अपनी जीवों से चल किया है उनके होटों में सापों का विश है उनका मूँ श्राप और कड़वाहट से भरा है उनके पाम लहू बहाने को फुर्तीले है उनके मारगों में नाश और क्लेश है उन्होंने कुशल का मारग नहीं जाना उनकी आखों के सामने परमेश्वर का भय नहीं हम जानते हैं कि व्यवस्था जो कुछ कहती है उन्हीं से कहती है जो व्यवस्था के आधीन है जिससे हर एक मूँ बंद किया चाए और सारा संसार परमेश्वर के दंड के योग के ठहरे क्योंकि व्यवस्था के कामू से कोई प्राणी उसके सामने धर्मी नहीं ठहरेगा कारण कि व्यवस्था के द्वारा बाप की पहचान होती है पर अब बिना व्यवस्था परमेश्वर की वो धार्मिक्ता प्रगठ हुई है जिसकी गवाही व्यवस्था और भविश्य द्वक्ता देते हैं अर्थार परमेश्वर की वो धार्मिक्ता जो मसीही पर विश्वास करने से सब विश्वास करने वालों के लिए है क्योंकि कुछ भेद नहीं सबने पात किया है और परमेश्वर की महिमा से रहित है परंत उसके अनुग्रह से उस छुटकारे के द्वारा जो मसी इशु में है सेंत मेंत धर्मी ठहराय जाते है उसे परमेश्वर ने उसके लोहू के कारण एक ऐसा प्राश्शित ठहराया जो विश्वास करने से कारेकारी होता है कि जो पात पहले किये गए और जिनकी परमेश्वर ने अपनी सहन शीलता से आनाकानी की उनके विशे में वो अपनी धर्मिक्ता प्रगट करें वरन इसी समय उसकी धर्मिक्ता प्रकट हो कि जिससे वो आप ही धर्मी ठहरे और यिशू पर विश्वास करे उसका भी धर्मी ठहराने वाला हो तो घमंड करना कहां रहा उसकी तो जगा ही नहीं कौन सी व्यवस्था के कारण से क्या कर्मों की व्यवस्था से नहीं वरन विश्वास की व्यवस्था के कारव है। इसलिए हम इस परिणाम पर पहुँचते हैं कि मनुष्य व्यवस्था के कामू के बिना विश्वास के त्वारा धर्मी ठहराता है। और खत्ना रहितों को भी विश्वास के त्वारा धर्मी ठहराएगा। तो क्या हम विश्वास के त्वारा व्यवस्था को व्यर्थ ठहराते हैं। कदा भी नहीं वरन व्यवस्था को स्थिर करते हैं।